हम तुमको प्यार से एक चुम्मा देंगे क्या बात कर रहे हैं? हाँ पहले अपनी आखें बंद करो भाई, मार्केट में कोई माल नहीं आ रहा यार अरे हमें किसी माल से क्या लेना देना हमें तो हमारे माल से लेना देना है ये वाली? अरे ये वाली देख आगई नहीं ए भाईया बोलिए ये सूट कितने का है? 1.500 रुपए का ए गोरी पहिना जीन सूट सलवार जबानी भटकर बहारावत बा क्या बत्ति मीजी है? जाकी ये सूट सलवार अपनी माबेहन को पहना उनकी भी जबानी फुटके बहार आ की पहनरी सूट सलवार थोड़ी न पहनती है वो साड़ी पहनती है पी शरम अरे सुनो तो हम दिलवा देंगे सूट अरे पैसे ले लो हमारी नैना रानी नाराज हो गई है मनाना पड़ेगा ए चाय प्लावे अरे नैना बिठिया हाँ चाचा जी इतनी देर कर दी मार्केट से आने के लिए अरे चाचा जी वो मार्केट में हमें पपू मिल गया था हरामी छड़ रहा था हमको आज कल के लड़के इतने बत्तमीज हो गए हैं की पताने क्या होगा इस देश का अरे चाचा जी आप ने इंग्रन मत लीजिए ऐसे बत्तमीजो को तमीज सिखाना हमें अच्छे तरीके से आता है अगली बार अगर उसने हमारे साथ ऐसी बत्तमीजी की ना तो हम सैंडल से उसकी खुटाई कर देंगे बेटी अच्छा अब हम आपके लिए चाह लेकर आते हैं मुझे सिर्फ तुमारी चिंता लगी रहती है कोई शरीफ लड़का मिले बड़े दामाज जैसा तो तुमारा भी विवा करवा दूँ तो चाचा जी हमारा ब्या जी जजी सही करवा दीजे बत पागल जद देखो मजाग करती रहती है जाओ चाह लेकर आओ अब हे लाई चाचा जी अरे नैना जी आप और हमारी खुठिया में कहीं हम सपना तो नहीं देख रहे हैं नहीं पपू ये सपना नहीं हकीकत है अच्छा जी हान जी अच्छा तो आप हमें यी बताईए कि आप यहां करने क्या आई हैं अपने प्यार का इजहार करने आए हैं प्यार का इजहार हाँ ओ का है ना कि आज मार्कित में जिस तरह से तुमने हमको छेड़ा, तुमारे उसी स्टाइल से हमको तुमसे प्यार हो गया, तो आज हम तुम्हें अपने प्यार का तौफा देने आए हैं। तौफा? हाँ! तौफे में कहीं आप हमें धपड़ तो नहीं मारियेगा? नहीं, हम तुमको प्यार से एक चुम्हा देंगे। ये नैना ने तो हमरा चैना लूट लिया। जब तक हम इसकी इज़द नहीं लूटेंगे ना। हमें चैन नहीं आया। चैन लूटेंगे। तुछ तो लगाओ जुगा। पूरी इज़द लूटते हैं। हमें लूटेंगे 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 लूटेंगे। जहिको नहीं हुची शुगा। करता बघ्मेंगे। करती मेंगे लूटेंगे देमीणे नहीं दो हमें घ्राी करते लूटे 한번 करते जब तुटेंगे। स्क् STEVE近श में वरबब में यग C decir, है eine खी नहीं ऩ Corniand छोड़ तू यहां कैसे आया चल बाहर निकल यहां से चोरी से आये हुखा है ना हम आपके साथ सपने में सब्सक्राइब किये बहुत ही मज़ा आया हमें वो रियल में मज़ा दो ला अरे गांजा वांजा फुक के आया है क्या चल भाग यहां से तुम प्यार से नहीं मानोगी कोई बात ने अब हम अपने असली रूप में आते हैं छोड़ छोड़ मुझे छोड़ दुबारा हमारे साथ ऐसे हरकत की ना तो तुम्हारा समान ही काट के फेक देंगे अब जा यहां से चूतिये जोना अभी तो हम यहां से जा रहे हैं लेकिन अब हमसे बच कर रहना याद रखना बॉका मिले गे ना रगर देंगे तुमको हां हां आजा मेरा दिमाग खराप करके रख दिया अब यह घर तक भी आ गया थेर जा अब बताते हूं तुझे बुरा सपना मैं डर गई जाहिए आप सोजा यह सोजा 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 ना यह भगवान यह पपू ने तो हमारा जीना मुश्किल कर दिया है अब तो सपने में भी आने लगाएं ससुरा अब तो यह हमें खुली आंखो से भी दिखाई देने लगा आप है कहीं यह मर-मुरा तो नहीं गया इसका भूत तो नहीं आ रहा है हमारे पास नैना जी हम कोई बूद बूद नहीं है तुम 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 फिर से आ गए तुम्हें दोपहर का थपड तुम्हें याद नहीं है क्या याद है बहुत अच्छी से याद है तो नैना जी हमें माफ कर दीजिए हम आपके साथ बहुत बद्दमीजीं किये है लेकिन हम कोनों गलत आदमी नहीं है हम आपसे बहुत प्यार करते हैं क्या? अब ये क्या नया नाटक लगा रखा है पपू? देखिए नैना जी, ये कोनों नाटक वाटक नहीं है ये हम सच बोल रहे हैं, देखिए आप खाली ये गुलाब का फूल सुईकार कर लीजिए हम यहां से चले जाएंगे, कसम से नैना जी, आपकी कसम, बस ठीक है दो, और उसके बाद चले जाना नहीं तो चाचा जी आ जाएंगे हाँ चले जाएंगे, चले जाएंगे नैना जी, आई लव यू का, पागल, साला एकदम में पागल तो नहीं हो गया उसकी तरह ये गुलाब का फूल भी, टेडा ही है हाँ, अच्छा जी, जाजी आगे नमस्ते, पाच्छाएंगे दीदी, कैसी हो? बस बढ़ियां, नमस्ते जी चाचा जी, आप बैठिये, मैं आपके लिए चाय लेकर आती हूँ बैठिये, आजओ और बताओ बस बढ़ियां, आप सुनाईए बस चाचा जी, पापा जी की तवियत खराब होने की वज़े से उनका सारा कारोबार मैं ही संभाल रहा हूँ, बस बस उसी वज़े से यहां आने में थोड़ी प्रावलम हो जाती है, और कुछ नहीं इसी इतने हो गए हैं कि आप क्या बताओं आपको लीजे जिजा जी, नास्ता करिए अरे साली साइबा, पहले नहा लेते, उसके बाद ही नास्ता कर लेते अरे अरे, पहले आप नास्ता कर लीजे, उसके बाद नहा लीजेगा वैसे भी आप बहुत पतले हो गए हो अरे, फिट तो है ना आप कितने फिट हैं वो तो हमें माही दिदी ही बता देगी बहुत नौटी हो गई हमारी साली सागवा आम खाईए चलो खाओ क्या बात है दिदी आप तो बहुत खिली खिली नजर आ रही है लगता है जीजाजी जवानी का डोज आपको भरपूर दे रहे हैं अरे भगवान इसमें जवानी का दोश क्या तेरे जीजाजी तो हर रोज मुझे जवानी का इंजेक्शन लगाते हैं बात तो एक ही है न दिदी अच्छा ये सब छोड़ तू ये बता शादी कब कर रही है अरे दिदी मैं तभी बच्ची हूना क्या खाक बच्ची है ये नीमभू कब संत्रा बन गए पता ही नहीं चला अब इससे पहले कि ये पपीता बन जाए तो शादी कर ले क्या दिदी आपना जीजु के साथ रहे के बहुत बेशरम हो गई है इसमें बेशरम में वाली कौन सी बात है अच्छा ये सब छोड़ आज ही मैं तेरी चाचा जी से शादी की बात करती हूँ कर लेना शादी की बात लेकिन पहले मैं आपको आपकी सहली रिया के पास लेके चलती हूँ वो यही आई आए अपने पती के साथ रहेने अच्छा ठीक है वैसे बहुत दिन हो गये हैं मातरानी के दर्शन भी नहीं की रास्ते में माता रानी की मंदीर हैं, दर्शन कर लेंगे हाँ, ठीक है, तो मैं अभी कपड़ बदल के आती हूँ ठीक है क्या बात है आज आपके बालों से और बदन से बहुत अच्छे खुश बुआ रही है हम नेना है ओ, सॉरी, मैंने मा ही समझ के तुम्हें पकड़ लिया कोई बात नहीं, आपका इतना हक तो हम पे बनता है ना हम आपकी साली है हाँ, कल मैंने पापा जी को फोन किया था, अब वो थोड़े से बहतर है अरे, आप लोग कहीं जा रहे हैं क्या हाँ, हम दोनों बंदिर जा रहे हैं दर्शन करने और हम वहाँ कुछ अपनी सहलियों से भी मिल लेंगे ठीक है, समल कर जाना और हाँ, वो रात होने से पहले जल्दी घर लोटाना, ठीक है ठीक है, जी चाचा जी वैसे नैना, मैं माता रानी के दर्शन करके पता नहीं मुझे अंदर से आजीब सा होने लगता है वो तो है दीदी, चलो, रिया के घर चलते हैं हाँ, चलो कपड़े पहनो जल्दी पहनो रिया क्या कर रही हो, खोलो हाँ, आरी उरको, खोलो बाबा पता नहीं कौन आ गया सालम पूरा मेरा पूरी खाराब कर दिया यह अपने सारा सामान लो निकलो नेना माही तुम दोनो हाँ, हम दोनो, अब तु यह बता कि यह लड़का यहाँ पर क्या कर रहा है अरे दीदी, यह क्या बताएगी, मैं बताती हूँ न, वो गाउं का टोपोरी लड़का हैरी है यह टोपोरी यहाँ क्या कर रहा था? सब बताती हूँ, पहले अंदर आओ, बैठो चलो बैठो अब बता, यह कौन है? तुम दुनों को तो पता है, मेरी शादी को तीन साल हो गए मेरे पती से तो कुछ होता ही नहीं, दो-तीन मिनट में उनका धीला हो जाता है और तो और काम के चक्कर में अक्सर बहार रुपते हैं, तो इसका मतलद तु किसी के साथ भी अपने शरीर की प्यास बुज़ा लेगी देख माही, जिस तरह से पेट की भूख होती है, उसी तरह से सरीर के भी भूख होती है इंसान पेट की भूख परदाश कर सकता है लेकिन शरी का भूख परदाश नहीं कर सकता त्रिया मैं तेरे भावनाव को अच्छी तरह से समस्ती हूँ अच्छा ये सब छोड़ो तुम दोनों बहुत दिनों बाद आयों मेरे घर पे मैं तुम्हारे लिए चाय लेकर आते हैं चाय हम बाद नहीं पी लेंगे पहली थोड़े दिर बैठ हम बाते करते हैं वैसे माही तेरी शादेश चुदालाई पेसे चल रही है मैं तो बहुत मज आजे में हूँ तेरे जीजू मुझे एक रात के लिए अकेला नहीं छोड़ते हैं यार तुम दोनों बैठो मैं चाय चड़ा कर आती हूँ ठीक है यार किती चंट है छोड़ो ना दिदी हमें क्या करना है अरे रिया चाय बन गई हाँ बस आई दो मिनिट अच्छा अच्छ यह नहीं है यार चाय बने बना है आती है यहाँ आती है यहाँ अच्छा आती है यहाँ